अलो एब्रिवान गुड बॉर्निंग कैसे हो आई होब कि आप सब लग बहुत अच्छे हो यहां से जो भी आपको वर्क करवा रहे हैं वह बहुत ही अच्छी तरह से कंप्लीट कर रहे हो और कुछ भी क्वेरी जे तो आप कॉल करके आपको पूछ सकते हो तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने 1 से लेके 10 तक के जो हमारे नंबर से वो कंप्लीट कर दिये हैं अभी 10 के बाद को नंबर आता है वो मैं आपको बताऊंगी and 10 से लेके 30 तक आज हम लोग कंप्लीट करेगे तो आप मैं जैसा करवा रही हूँ वो मेरे साथ आप लोग कंप्लीट करते जाओगे तो आपको easily समझ में आ जाएगा तो आप फटा फट से जो अपना material है वो निकाल दो ताकि आप मेरे साथ सारा जो work है वो अच्छी तरह से कंप्लीट कर पाओगे तो यहाँ पे कौन सा नंबर हमने किया था लास्ट टाइम पे हम लोगों ने 1 से लेके 1010 तक कंप्लीट कर दिया है 10 के बाद जो नंबर वो हम लोग आज करने वाले हैं तो 10 के बाद कुन सा नंबर आता है 10 के बाद 11 11 11 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 19 19 20 20 तो यहाँ पे हम लोगों को 11 से 20 तक के जो नंबर से वो सारे के सारे सिक्वन्स में दिये गए है और बहुत सारे स्क्वेर्स दिये हैं तो जैसे कि आपको मालूम है कि 1 से 10 में जो हमने जैसे किया था वैसे ही 11 से लेके 20 के नंबर में लिखके कंप्लीट करना है तो आई उसी तरह से हम लोग इसमें भी करेंगे एक लाइन में करके दूगी बाकी की तीन जो लाइन है वो आप लोगों को कंप्लीट करनी है तो फर्स्ट अफॉल मैंने क्या बताया था कि 10 के बाद कौन सा नंबर आएगा 10 के बाद आता है 11 11 देखो यहाँ पे 2 वन दिये है इसलि तो यहाँ पे मैं क्या लिखूगी 1 1 11 11 के बाद क्या आता है 12 तो यहाँ पे मैं लिखूगी 1 2 12 1 3 13 1 4 14 1 5 15 1 6 16 1 7 17 1 8 18 1 9 19 एन के आएगा लास्ट में 2 0 20 तो यह थे हमारे 11 से लेके 20 तक के नंबर साम बापस से एक बाद रिवीजन करेगे 11 11 11 1 2 12 1 3 13 1 4 14 1 5 15 1 6 16 1 7 17 1 8 18 1 9 19 2 0 20 तो यह थे हमारे 11 से लेके 20 के नंबर्स चो आपको यहाँ से स्टाट करके लास्ट वाले स्क्वेर तक कम्प्लीट करना है I hope आप लगों को 11 से 20 के नंबर्स है वो अच्छी तरह से समझ में आ गए है Then after कौन सा नंबर आता है 20 के बाद 20 के बाद 2 0 20 के बाद आता है 2 1 21 क्या आता है 2 1 21 कैसे करोगे देखो 2 1 21 2 2 22 2 3 23 2 4 24 2 5 25 2 6 26 2 7 27 2 8 28 2 9 29 And last में क्या आएगा यहाँ पर 2 की लाइन है वो complete होती है तो 2 के बाद जो लेटर आता है 2 के बाद आता है 3 तो यहाँ पर 3 0 30 जैसे कि यहाँ पर देखो हम लोगों ने पहले 10 किया फिर 20 किया अभी 3 0 आएगा अभी देखो पहले कौन सा नमबर आता है 1 1 के बाद कौन सा नमबर आता है 2 तो जैसे कि यहाँ पर 1 आता है तो यहाँ पर 11 आ जाएगा क्यूंकि 1 के बाद यहाँ पर 10 दिया है तो 10 में 1 8 कर दोगे तो क्या हो जाएगा 2 1 आ जाएगे तो यहाँ पर 11 कर देगे, फिर यहाँ पर देखो, यहाँ पर आएगा 2, 2 आएगा, तो अभी 2 की सारी की सारी जो last में 1 की line complete करोगे न, तो नीचे last में आएगा 2, 0, 20, तो 2, 0 आएगा, तो बाद में सारी जो line से वो हमारी 2 की आएगी, कहां तक 2, 9 तक 2 की line आएगी पूरी, कौन सी आएगी, आगे सब में 2 आएगा, और पीछे सब में 1 से लेके 9 तक के number आएगे, अगर देखो, यहाँ पर 2, 9 आगया, तो 2, 9 के बाद, 2 के बाद, कौन सा number आता है, 3, तो अभी यहाँ पर सारी जो है, वो 3 की line स्टार्ट होती है, तो यहाँ पर आगे 3 किया है, तो यह 3, 0 कौन सा number हो जाएगा, 3, 0, 30 हो जाएगा, तो 30 के बाद के आएगा, 3, 1, 31, तो 31 से लेके, 39 तक जो हमारे number से, वो सारे 3 वाले line आएगी, मतलब कि आगे सब में 3 आएगा, ओके, तो पहले वो हम लोग देखेंगे, अभी, अभी यहाँ पर क्या दिया है, 2, क्योंकि आगे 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 क्या finish किया, 2, 0, 20, तो last में कौन सा number आया था, 2, 0, 20, तो 20 के बाद अगर आपको line complete कर दी है, तो क्या करोगे, अभी सब में आगे कौन सा number आएगा, 2, and पीछे जो है, 1, 2, 3, 4, 5, ऐसे 9 तक के जो number से, वो तो आगे कौन सा number, आगे सब में 2 लगा दोगे, तो यह कौन सी line हो जाएगी, 21, 22, 23, 24, and 25, तो अभी वो हम लोग देखेगे, क्योंकि 20 के बाद कौन सा number आता है, 2, 1, 21, 2, 2, 22, 2, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, and last में क्या आएगा, 3, 0, 30, यहाँ पे आप देख रहे हो कि आगे सब में 2 आए है, and पीछे 1 से लेके 9 तक के हमारे numbers आए है, तो अभी हम लोग इसको लिखे के कैसे है, जैसे कि 1 से 20 तक लिखे है, बिलकुल उसी as use उसी तरह हम लोग 21 से 30 के numbers complete करेगे, तो first of all 2, 1 दिया है, तो यहाँ पे 2, 1, 21, बाद में 2, 2, 22, 2, 3, 23, 2, 4, 24, 2, 5, 25, अभी देखो मेरा जो 5 है, वो square के बहार निकला है, तो मैं क्या करूगी, मैंने आप लोगों को बताया था, कि आप अपने पास जो eraser है, उसके help करके उसको rub कर सकते हो, मैंने पास duster है, तो मैं उससे rub करूगी, 2, 5, 25, 2, 6, 26, 2, 7, 27, 2, 8, 28, 2, 9, 29, 3, 0, 30, तो यह थे हमारे 21 से लेके 30 तक के numbers, चो हम एक बार बापस से revision करेगे, then after हम लेंगे next page, तो पहले क्या करेगे हम लोग revision, देखो, 2, 1, 21, 2, 2, 22, 2, 3, 23, 2, 4, 24, 2, 5, 25, 2, 6, 26, 2, 7, 27, 2, 8, 28, 2, 9, 29, 3, 0, 30, तो यह आप लोगों को सारे जो squares दिख रहे हैं, उन सारे square में यहां तक आप लोगों को complete करना है, आज पहले हम लोगों ने क्या किया, 11 से 20 वाला page, then after 21 से लेके 30 वाला page, then after अभी हम करेगे next page, जूम आउट कर, जूम कर दीजे, अभी इसमें क्या करना है, आपको कुछ pictures दिए गए है, उस picture को पहले आपको numbers देखने है, then after count करना है, and जो जितने भी pictures दिए गए है, और नीचे numbers दिए गए है, उन number पे circle करना है, अभी कि जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, और जूम कीजिए, 150, या 125, क्या करना है, देखो, count the number of given object and ring, मतलब कि यह सा circle करना है, and correct numbers, तो मैंने बताया था कि आपको कुछ pictures दिए गए है, and कुछ numbers दिए गए है, तो आपको pictures देखके, count करके, नीचे सही number पे उसके circle करना है, तो यहाँ पे दो number है, उस वे से एक number सही है, और एक गलत है, तो जो सही है, उस पे आप लोगों को circle करना है, उपर ले लिजे, ये दोनों ले लिजे, okay, अभी यहाँ पे bag का picture दिया है, तो वो हम लोग count करेगे, देखो, one, two, three, कितने दिये है bag हम लोगों को, three bag दिये है, तो यहाँ पे दो numbers दिये गए है, ये जो number है, वो three है, और ये number जो है, वो six है, तो मैंने आप लोगों को बताया है, कि एक number सही है, और एक number गलत है, तो जो सही number है, उस पे हम लोग circle कर देगे, तो यहाँ पे three जो है, वो सही number है, क्योंकि यहाँ पे bag हम लोगों को three दिया है, तो यहाँ पे three पे हम लोग circle कर देगे, then after balloon, balloon यहाँ पे कितने दिये है, वो हम लोग count करेगे, पहले यहाँ पे दो numbers दिये गए तो पहले क्या करेंगे अम लोग pictures जो है वो count करेंगे तो देखो 1, 2, 3, 4 हमारे पास कितने balloons है? हमारे पास 4 balloons है तो यहाँ पे अम लोगों को 2 numbers दिये गए पहला जो number है इसको अम लोग 2 बोलते है and second जो number है इसको हम four बोलते है तो आप लगों को देखना है कि कौन सा number सही है जो जितने pictures दिये है उतने number सही है तो यहाँ पे four balloon दिये है तो हम लोग four number पे circle कर देंगे then after नीचे यहाँ पे pictures दिये गए दो dog है हमारे पास यहाँ पे दो dog के pictures दिये है तो पहले हम लोग count करेगे one, two तो कितने dog है? यहाँ पे हमको दो dog दिये two तो यह जो number है इसको हम लोग one बोलेगे and second जो है इसको हम लोग two बोलेगे तो two number जो है वो हमारा answer हो गया मतलब कि वो number सही है तो हम उस पे एसे एक circle कर देंगे then after bell यहाँ पे आप लोगों को bell के pictures दिये गए है पहले क्या करेगे? जैसे हमने उपर किया उसी तरह हम लोग नीचे भी करेगे तो पहले हम लोग count करेगे one, two, three अभी देखो यहाँ पे दो line दी गई है तो आप three उपर three नीचे ऐसे count नहीं कर सकते हो पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक continue count करना है तो जैसे के पहली line में हम पोचे थे वहाँ तक हमको three हुआ था three के बाद कुन सा नमबर आता है? four, five, six तो यह total bell हमारे पास कितनी है? हमारे पास six है तो जहाँ पे six नमबर है वहाँ पे हम लोग circle कर देंगे तो यह नमबर है यह six है और यह नमबर है वो three है तो हमें तो six नमबर पे चाहिए ना तो हम यहाँ पे circle कर देंगे अभी देखो पहले से हम लोग जाएगे तो पहले से करेगे ना तो देखो हमारे पास जो bag है वो bag कितने थे हमारे पास 3 then after balloons balloons हमारे पास थे 4 तो हमने 4 पे circle कर दिया then after dog का picture दिया था तो dog हमारे पास कितने थे इधर 2 तो यहाँ पे हम लोगों ने 2 पे circle कर दिया है then after bell दी गई थी तो वो कितने थी वो 6 थी तो हम लोगों ने 6 पे circle कर दिया है then after नीचे अभी देखो यहाँ पे आपको कौन सा पिक्चर दिया है यह जो है वो कैमल है तो यह कितने है हमारे पास एक ही है तो यहाँ पे 4 दिया है and 1 दिया है तो आपको मालूम है कि कौन सा नंबर सही है जो सही नंबर है उस पे सरकल कर देगे तो यहाँ पे 1 दिया है तो यह यहाँ है 1 तो यहाँ पे इस तरह से सरकल कर देना है then after यहाँ पे एक के पिक्चर दिये है यह कौन से पिक्चर है एक तो हम लोग count करेगे, जैसे कि मैंने बताया था कि दो line दी गई है, तो दोनों lines continue count करना है, बीच में से second line को बापस से one से start नहीं करना है, चाहां से जो number तक पोचे है, वहीं से continue करेगे, तो देखो, one, two, three, four, five, तो कितने एग है हमारे पास? five, तो five number कौन सा है? ये वाला कि ये वाला, ये number है, इसको हम लोग two बोलते हैं, ये वाले number को हम five बोलते हैं, तो सही answer five आएगा, तो five पे हम लोग circle करेगे, तो आज आप लोगों को यहां तक complete करना है, पहले हम लोगों ने क्या किया? 11 से लेके 30 तक के numbers, 30, 30 तक के numbers से वो कर दिया, then after यहां पे count and circle करना था सही answer पे, तो वो हम लोगों ने complete कर दिया है, आज यहां पे हमारा जो वीडियो है, वो खतम होता है, I hope कि आप सबको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया है, जैसे कि मैंने पहले बताया था, कि तो आप message या तो call करके अपनी queries है, वो solve कर सकते हो, okay, thank you, bye kids